Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar Daroga बिहार एसएससी मेंस के लिए मॉक टेस्ट का सेट नंबर ट्वेल्व। उम्मीद करते हैं कि इससे पहले कि आपने बाकी के सेट को ज़रूर सॉल्व कर लिया होगा। नहीं भी देखे तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएगी। और आप सभी को पता है कि इस सीरीज़ में हम लोग फिफ्टी एम डेली डिस्कस करते हैं, जो कि क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी अच्छा होता है। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहना। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? मौर्य साम्राज्य में जो प्रचलित मुद्रा था उसका नाम क्या था? तो इस प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पर्ण। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा को पर्ण कहा जाता था। यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा पर्ण थी। मौर्य काल में सोने आ, मतलब मौर्य काल में जो सिक्के थे सोने, चांदी और तांबे के बने होते थे। इन सिक्कों को निष्क और सुवर्ण कहा जाता था। चांदी के सिक्के को कासापर्ण या फिर धरण कहते थे, ये ध्यान रहेगा, धरण कहा जाता था। तांबे के सिक्के को मासक कहते थे। ठीक है, तो हो सकता है पूछा जा सकता है कि मौर्य साम्राज्य में मासक क्या होता था, किस प्रकार के सिक्के को कहते थे, तो ये तांबे के सिक्के को कहा जाता था और कासापर्ण चांदी के सिक्के को। ठीक है, गुप्त काल में चांदी के सिक्के को रूपक कहते थे, सोने के सिक्के को दिनार कहा जाता था। अगला है कि निम्नलिखित रचनाओं में से बताइए कि कौन सी रचना जो है कालिदास की पहली रचना है जिसमें राजा अग्निमित्र की कहानी आपको देखने को मिलेगी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, मालविकाग्निमित्रम जो है इसमें अग्निमित्र की कहानी देखने को मिलती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर किस वंश के शासकों ने कैसर यानी कि सीजर की उपाधि धारण की थी? कैसर या फिर सीजर की उपाधि धारण की थी। देखिए फ्रेंड्स, रही बात इस पीडीएफ की जिसमें आंसर आपको मेंशन रहता है, वो आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशंस पे पेड कोर्स में। और पेड कोर्स के बारे में आपको बता दूं कि बहुत ही कम कीमत पर बिहार एसआई का जो कोर्स है सिर्फ और सिर्फ आपको एक सौ निन्यानवे मिल रहा है और ये ऑफ़र पंद्रह मई तक का है। तो पंद्रह मई तक अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको एक सौ निन्यानवे मिलेगा, अदरवाइज़ ये कोर्स की जो प्राइस होगी वो बढ़ जाएगी और बढ़ जाएगी तो फिर आपको बोल आप बोलेंगे कि हमें पता नहीं था। तो मैं आपको बता दूं कि एक सौ निन्यानवे रुपये में आपको हमारी बिहार एसआई की जो प्री और मेंस की दोनों बैच है एक साथ मिल जाएगी, जिसमें आपको पूरी स्टडी मटेरियल, बहुत सारी चीज़ें उसमें मिल जाती है, मतलब कंप्लीट स्टडी मटेरियल है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। और जो लोग बीपीएससी वाले कोर्स लेना चाहते हैं तो उसकी प्राइस टू फोर्टी नाइन है, तो आप उसको भी जा करके परचेस कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशंस पे, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशंस का लिंक दिया गया। एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, लॉगिन करिए, स्टोर सेक्शन में जा करके अपनी पसंद की कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें कि इस कैसर की उपाधि किसने धारण किया था, तो कुषाण यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कुषाण का जो शासक था जिनको हम लोग कनिष्क कहते हैं, कनिष्क को द्वितीय अशोक के नाम से जाना जाता है, ये चीज़ याद रखिएगा। और कनिष्क के समय में ही चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। भूमध्य सागरीय प्रदेशों में पेड़ों पर चढ़ी लताओं को क्या कहते हैं? भूमध्य सागरीय प्रदेशों में पेड़ों पर चढ़ी लताओं को किस नाम से जाना जाता है?
तो यहाँ पे सही आंसर हमारा हो जाएगा लियाना। पेड़ों पर जो चढ़ी लताएं होती है लियाना के नाम से जाना जाता था। लाइकेन जो होता है वो कवक और शैवाल का मिश्रण होता है, यानी कि साहचर्य होता है। और लाइकेन वायु प्रदूषक का जो कि काफ़ी अच्छा स्रोत माना जाता है, सूचक माना जाता है। लियाना ऐसे पौधे को कहते हैं जिनका मुख्य जड़ लंबी लकड़ी की लता की तरह हो और जो नीचे धरती की जड़ें रखती हो। किसी वृक्ष या अन्य खड़ी हुई वस्तु का सहारा लेकर के वन के ऊपर को सूरज का प्रकाश प्राप्त करने के लिए चढ़े होते हैं। भूमध्य सागरीय प्रदेश में ये ज़्यादातर देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि किसी जाति या फिर जनजाति को अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति घोषित करने हेतु समक्ष संवैधानिक पदाधिकारी कौन होता है? किसी भी जाति जनजाति को अनुसूचित जाति जनजाति में कौन मतलब कि घोषित कर सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति होंगे, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ई होगा, भारत के राष्ट्रपति। अगला है कि 1928 में यह खोज किसने की, जब रंगीन प्रकाश की किरण किसी द्रव में प्रवेश करती है तो वह उस द्रव द्वारा प्रकीर्णित प्रकाश का एक अंश भिन्न रंग का होता है। तो ये जो सिद्ध किया गया था 1928 में सी वी रमन के द्वारा, और सी वी रमन को नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था 1930 में, आप सभी को पता है। अगला देखिए क्या है कि कांटेदार झाड़ियों के शुष्क क्षेत्रों में कैक्टस वनस्पति, कैक्टस वनस्पति किस राज्य में पाई जाती है? तो कैक्टस वहाँ पर मिलता है जहाँ पानी की जो मात्रा होती है बहुत कम होती है, ज़्यादातर रेगिस्तानी क्षेत्रों में, मरुस्थल वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे राजस्थान बिल्कुल सही आंसर है, कैक्टस। अगला है कि कोशिका झिल्लियों की सुरक्षा और लाल रक्त कोशिकाओं आरबीसी के निर्माण के लिए आवश्यक एक प्रमुख अनिवार्य लिपोफिलिक यानी वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा सही आंसर हो जाएगा option D, vitamin E, vitamin E. अच्छा, एक चीज़ मैं आप लोगों से पूछता हूँ, देखिए इससे पहले भी मैंने स्टार्ट किया हुआ था, उसमें दो तीन पार्ट्स मैंने कराया था, लेकिन फिर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आ रहा तो मैंने छोड़ दिया था। साइंस की काफ़ी डिमांड आ रही थी तो मैंने स्टार्ट किया था। तो देखिए अगर आप लोग कहेंगे तो मैं नोट्स वाला जो मेरा फॉर्मेट है, नोट्स का वन लाइनर फॉर्म में साइंस के क्वेश्चंस मैंने बनाया हुआ है, तो आप लोग कहेंगे तो उसका एक अलग सीरीज़ हम लोग चला देंगे, करीब दस पार्ट, दस से पंद्रह पार्ट, जिसमें आपको करीब हज़ार से क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। तो अगर आप इंटरेस्ट रखेंगे तो मैं उस सीरीज़ को चला दूंगा। फिलहाल देखिए बात करते हैं इस पर, तो आप लोग नीचे कमेंट कर, कर दीजिएगा आप लोगों की क्या राय है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पे देखिए विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में दो पॉइंट दिया गया, आपको बताना कि कौन सा कथन सही है। तो विजयनगर साम्राज्य में आय का सबसे बड़ा स्रोत लगान था, ये तो बिल्कुल सही है। जो भू राजस्व की उपज का एक बटा दसवां हिस्सा होता था, ये गलत है, एक बटा छठा हिस्सा होता था, ना कि दसवां हिस्सा। तो ये पॉइंट हमारा गलत हो गया। सेकेंड पॉइंट कि विजयनगर साम्राज्य में उम्बली नामक पद्धति प्रचलित थी, उम्बली नामक पद्धति प्रचलित थी। अब ये उम्बली नामक पद्धति है क्या? तो ग्राम में कुछ विशेष सेवाओं के बदले लगान मुक्त भूमि दी जाती थी, उसी को कहा जाता था उम्बली। तो ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर केवल और केवल दो को टिक करेंगे जो कि सही है।
तो ध्यान रखिएगा, देखिए मैंने यहाँ पे उमली के बारे में लिख भी रखा है कि उमली पद्धति ग्राम में कुछ विशेष सेवाओं के बदले लगान मुक्त भूमि दी जाती थी, यह उमली कही जाती थी। ठीक है, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। तो ध्यान से पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन असत्य है। पहला पॉइंट है कि सूर्य में हाइड्रोजन सर्वाधिक मात्रा में होता है, जिसमें चार हाइड्रोजन मिलकर के नाभिक का एक हीलियम नाभिक निर्माण करते हैं। बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, कॉन्सेप्ट बिल्कुल करेक्ट है। सूर्य के केंद्र पर नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया होती है, ये पॉइंट गलत है। नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती है, ना कि विखंडन की। तो ये पॉइंट हमारा गलत हो गया, हमें बताना था असत्य कौन सा है, तो यही तो असत्य है, इसलिए बी को टिक कर लेंगे। बाकी को याद रखिए, सूर्य के बाहरी सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस होता है, ये सही। और सूर्य में केंद्र, सूर्य में हाइड्रोजन इकहत्तर प्रतिशत और हीलियम छब्बीस दशमलव पाँच प्रतिशत शामिल होता है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बी गलत था, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? गेस करिए। तो यहाँ पे देखिए चूषण करता है यकृत। यकृत जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, इसको याद रखिएगा। अगला क्या है, अध्यक्षीय शासन व्यवस्था का उदय जो है वो सर्वप्रथम किस देश में हुआ? अध्यक्षीय शासन व्यवस्था का जो उदय हुआ वो सर्वप्रथम किस देश में हुआ? तो सर्वप्रथम ये उदय हुआ था यूएसए के अंतर्गत, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। और यूएसए से हमने बहुत सारी चीज़ें ग्रहण की है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण मौलिक अधिकार याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किन पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर अगर आपने ए को चुना है तो बिल्कुल सही जवाब है, नीलगिरी के पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखिए यहाँ पे संसद के नाम के साथ मैच किया गया, तो आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे सही होगा, कौन सा सत्य है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि लूसेंट में जो विविध दिया गया आप उसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, अच्छे तरीके से उसको रट जाइए, क्योंकि वहाँ से डेफिनेटली एक से दो क्वेश्चंस देखने को मिलते ही मिलते हैं, किसी ना किसी भी एग्जाम्स में आप बैठ जाओ मिलेंगे ही मिलेंगे। तो फ्रांस की बात करें तो फ्रांस का नेशनल असेंबली बिल्कुल सही है, मिस्र का पीपुल असेंबली ये भी सही है। स्पेन की बात करें तो स्पेन का कोर्टिस होता है, कोर्टिस ये गलत है, और फोल्केटिन तो आपको पता है डेनमार्क का होता है। तो सही केवल लोग एक और दो होगा, इसलिए हम बी को टिक करके आगे बढ़ेंगे, राइट। अगला प्रश्न, उत्तर पूर्व भारत में झूमिंग, मलेशिया में इसको लदांग कहा जाता है, लदांग और जीरे कहते हैं। तराई में इसको मोसले कहा जाता है। स्थानीय शब्द बताते हैं क्या है ये, बस पहले ही वाले वर्ड से ही आपको समझ में आ जाएगा कि उत्तर पूर्व भारत में झूमिंग क्या होता है। तो झूमिंग एक प्रकार का स्थानांतरित कृषि का एक प्रकार है, जिसपे सबसे पहले खेतों को, वनों को जलाया जाता है, उसको साफ करके फिर उसमें उगाई जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा तो ये उत्तर पूर्व भारत में जो कि नागालैंड में काफ़ी फेमस है। अगला है कि निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार सजाइए। तो कालक्रम के अनुसार आपको सजाना है, तो आप आराम से वीडियो को रोक लीजिए, उसके बाद सजाइए।
चलिए अब यहाँ पे देखते हैं। देखिए सबसे पहला अगर हड़प नीति की बात करें तो लॉर्ड डलहौजी ने स्टार्ट किया था 1848 में, जो कि सतारा सबसे पहला शिकार हुआ। सेकेंड अगर हम देखें बंगाल का विभाजन 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय में। थर्ड पॉइंट देखें जिसमें स्थायी बंदोबस्त है सत्रह सौ तिरानवे में स्टार्ट हुआ था लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय। और चौथा अगर हम देखें तो सहायक संधि सत्रह सौ अंठानवे में स्टार्ट हुआ लॉर्ड वेलेजली के समय में। अब यहाँ पे हम देखें सबसे क्रम के अगर सजाना है तो क्रम में देखेंगे तो सबसे पहले तीन आएगा, यानी तीन वाला स्टार्ट यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है। तीन के बाद चार देख सकते हैं सत्रह सौ अंठानवे दोनों में। उसके बाद अठारह सौ अड़तालीस आएगा तो यानी ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। ठीक है, सी हो जाएगा। अगला है कि मांडा जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है, गेस करिए। मांडा जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है? मांडा पड़ता है चिनाब नदी के किनारे, जो कि ये जम्मू कश्मीर में स्थित है मांडा। और जो कि हमारा सिंधु जो सभ्यता था उसका सबसे उत्तरी हिस्सा ये माना जाता है। पांचवी पंचवर्षीय योजना को दो मुख्य उद्देश्य थे। एक तो निर्धनता निवारण निवारण था, यानी गरीबी उन्मूलन कह सकते हैं, और दूसरा उसमें क्या मुख्य उद्देश्य था ये आपको बताना है। पांचवी जो पंचवर्षीय योजना थी वो कब स्टार्ट की गई थी? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 1978, और ये योजना जो थी वो अपने कार्यकाल से एक वर्ष पहले ही समाप्त की गई थी। क्यों? क्योंकि आपको बताया गया है रोलिंग जो प्लान है जिसको अनवरत योजना कहते हैं वो स्टार्ट कर दिया गया था अठहत्तर से तिरासी के लिए, लेकिन उसको भी बंद कर दिया गया दो वर्ष पहले, मतलब कि अठहत्तर से स्टार्ट किया गया, अस्सी में ही बंद करके छठी पंचवर्षीय योजना स्टार्ट किया गया था। पाँचवीं पंचवर्षीय योजना में ही गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ की बात है, आपको याद रखना है। तो इसमें एक और था आत्मनिर्भरता के साथ प्राप्ति, यानी ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। अगला है कि दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में कौन थे? दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में बताइए कि कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option A Jayaprakash Narayan. Jayaprakash Narayan correct होगा। कास्ट स्पिरिट के नाम से किसको जाना जाता है? कास्ट स्पिरिट के नाम से किसको जाना जाता है? ये सब क्वेश्चंस डायरेक्ट इसी तरह से आपको पेपर में देखने को मिलेगा, तो जितना हो सके अच्छे से याद रख लीजिए। तो देखिए कास्ट स्प्रिट की बात करें तो मिथाइल एल्कोहल यहाँ पे सही होगा ऑप्शन ए। और जो लोग Bihar SI के पेड कोर्स में जुड़े हुए हैं उस पर मैंने आपको एक दो से तीन दिन पहले ढाई सौ प्लस इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का एक पीडीएफ डाला है, करीब आपका डेढ़ सौ से ज़्यादा पेज का पीडीएफ है, आप इसको प्रिंट आउट ज़रूर करा करके पढ़ लीजिएगा। और साथ में आपको टॉपिक वाइज सीरीज़ भी दिया गया, करीब छः हज़ार से ज़्यादा उसमें क्वेश्चंस हैं, अलग अलग टॉपिक्स पे सारे क्वेश्चंस बनाए गए हैं, तो आप उसको भी ज़रूर प्रिंट आउट करा करके पढ़िए, क्योंकि बिना पढ़े आप सोचोगे कि निकल जाए तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। मैं हमारी तरफ से पूरी कोशिश है कि आप इस बार अच्छे से अपना स्कोर बूस्ट करें और मेरिट के बाद रहें, ठीक है, यानी मेरिट से आप अच्छा खासा नंबर आगे रहें ताकि आपको कोई टेंशन ना हो। तो आइनोवन जो है वो संबंध रखते हैं किससे? आइनोवन का संबंध किससे है? तो आइनोवन ने कार्य किया था ईसीजी का, सॉरी ईईजी का। ईईजी का मतलब इलेक्ट्रो इंसीफेलोग्राम होता है, इलेक्ट्रो इंसीफेलोग्राम होता है, तो ये ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी। फेरल का सिद्धांत किससे संबंधित है? फेरल का जो सिद्धांत है वो किससे संबंधित है?
फेरल का सिद्धांत पवन की दिशा से, ऑप्शन ए पवन की दिशा से संबंधित है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पवन की दिशा से। वीडियो अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। देखिए अगला है कि चपचरकुट, मीमकुट और पालकुट प्रमुख जो त्यौहार है वो किस राज्य के हैं? प्रमुख जो त्यौहार हैं ये, ये तीनों त्यौहार हम कह सकते हैं मिजोरम के अंतर्गत आता है, ऑप्शन बी मिजोरम के अंतर्गत। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? बताइए कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान हाथी के लिए जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। पेरियार ये आपका केरल का अंतर्गत है। हंगुल के लिए तो बिल्कुल फेमस नहीं है, हंगुल के लिए दाचीग्राम होता है, तो ये हमारा गलत हो गया, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। मानस बिल्कुल सही है और ये दुधवा जो कि टाइगर उत्तर प्रदेश के अंतर्गत, तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे। निम्नलिखित में से किस बाघ अभयारण्य या फिर राष्ट्रीय उद्यान राज्यों में उनकी स्थिति के साथ गलत मिलान किया गया? गलत मिलान किया गया। तो देखिए मानस जो है वो असम के अंतर्गत सही है, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश के अंतर्गत, सुंदरबन ये गलत है, सुंदरबन पश्चिम बंगाल के अंतर्गत होगा और कार्बेट तो उत्तराखंड सही है, तो सी को टिक कर लीजिएगा। अगला है कि निम्न में से कौन सा प्राकृतिक क्षेत्र विश्व का ब्रेड बास्केट के नाम से जाना जाता है? ब्रेड बास्केट के नाम से किसको जानते हैं हम लोग? तो ब्रेड बास्केट जो है वो स्टेपी क्षेत्र को कहते हैं, स्टेपी क्षेत्र को ब्रेड बास्केट के नाम से जानते हैं। लेप्चा जनजाति सिक्किम के अलावा किस राज्य में भी देखने को मिलती है? लेप्चा जनजाति जो है वो सिक्किम के अलावा किस राज्य में देखने को मिलता है? ज़्यादातर प्रश्न ये पूछा जाता है कि लेप्चा जनजाति किस राज्य से संबंध है, सिक्किम से। ये डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार पूछा गया, इसको अच्छे से याद रखिए। लेकिन यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि लेप्चा जनजाति सिक्किम के अलावा किस राज्य में, तो पश्चिम बंगाल भी करेक्ट होगा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, पश्चिम बंगाल। अगला है कि निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस के नाम से जानते हैं? स्ट्रेंजर गैस जिसको हम लोग, इसका सूचक जो है एक्सी होता है, यानी एक्सी जेनॉन आपने गेस कर लिया होगा, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे जेनॉन। और इसका एटॉमिक नंबर 54 होता है, 54। और ये एक प्रकार का जो कि निष्क्रिय गैस भी अंतर आता है और उत्कृष्ट गैस कह सकते हैं, इनर्ट गैस कह सकते हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए, यानी कितने विषय इनको मिले हैं कार्य करने के लिए पंचायती राज व्यवस्थाओं को, संस्थाओं को? तो टोटल इनको उनतीस विषय मिले हुए हैं, उनतीस विषय ऑप्शन डी। जबकि नगर पालिका का जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम है इसके अंतर्गत अट्ठारह विषय मिले हैं और तिहत्तरवें के द्वारा पंचायती राज्य को उनतीस विषय। प्रथम लोकसभा की बैठक कब हुई थी? प्रथम लोकसभा की जो बैठक हुई थी वो कब हुई थी? तो इसकी बैठक तेरह मई उन्नीस सौ बावन को, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को, ऑप्शन बी होगा। जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया उसके सदस्य कौन थे? जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया उसके सदस्य कौन थे? तो यहाँ पे आप आसानी से गेस कर सकते हैं कि विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं द्वारा नामित सदस्य थे, इसलिए हम ऑप्शन सी को टिक करके आगे बढ़ेंगे। सौरमंडल का सर्वाधिक जो गर्म ग्रह कौन सा है? तो जैसा कि हम जानते हैं अगर हमारा ये सूर्य है, सूर्य के सबसे नज़दीक हमारा जो होता है वो मरकरी है जो कि बुध, और उसके बाद वीनस आता है शुक्र, उसके बाद हम कहेंगे कि हमारा अर्थ है, उसके बाद मंगल ग्रह जिसको हम लोग मार्क्स कहते हैं, मार्स गैस। चलो उसके आगे हम नहीं बढ़ते, यहाँ तक देखिए। सर्वाधिक गर्म, तो आप लॉजिकली सोच सकते हैं कि जो सबसे नज़दीक है वो सबसे गर्म होगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपने ऑप्शन ए को टिक किया, तो जो कि ये गलत है, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप ऐसा मत सोचिए। इससे ज़्यादा जो गर्म होता है वो शुक्र होता है। क्यों? क्योंकि सूर्य के, शुक्र के वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा है और इस वजह से इसके वातावरण को बहुत ज़्यादा गर्म करता है इस प्लानट को, इसलिए हम यहाँ पे कहेंगे शुक्र बिल्कुल सही आंसर होगा। अगर आपसे पूछे कि सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है तो शुक्र को टिक करना, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन बी। गलती से भी बुध को टिक मत कर देना लॉजिकली सोच करके, यहाँ पे लॉजिक वो काम नहीं करता। अगला है कि भूमध्य रेखा के चतुर्विध अक्ष अक्षांश से डोलड्रम की ओर बहने वाली जो हवाएं हैं वो क्या कहलाती हैं, उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? डोलड्रम की ओर, डोलड्रम क्या होता है? आस पाँच डिग्री के आसपास का जो क्षेत्र होता है उसको कहते हैं, तो व्यापारिक हवाओं के नाम से जानते हैं इसको हम लोग, ऑप्शन ए व्यापारिक हवाओं के नाम से जाना जाता है। अगला है कि hundred days to beat plastic अभियान जो कहाँ शुरू हुआ? Hundred days to beat plastic अभियान कहाँ शुरू हुआ है? ये जो स्टार्ट किया गया वो नई दिल्ली के अंतर्गत स्टार्ट किया गया, hundred days to beat plastic. Mamani महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? करंट अफेयर्स के सभी क्वेश्चन है कि ममानी महोत्सव कहाँ आयोजन किया गया। जनवरी करंट अफेयर्स अगर आपने हमारी वीडियो देखी होगी तो वहाँ पे आपको ये सभी क्वेश्चंस कराए गए थे। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाएगा ममानी जो उत्सव है लद्दाख के अंतर्गत मनाया गया, ऑप्शन बी लद्दाख। किस एयरपोर्ट में, आ, किस एयरपोर्ट को best sustainable green field airport का अवार्ड जीता है? Best sustainable green field airport का अवार्ड जीता है किसने? तो यहाँ पे गोवा एयरपोर्ट करेक्ट होगा, ऑप्शन डी गोवा एयरपोर्ट, ठीक है, गोवा एयरपोर्ट। उत्तर भारत के सबसे बड़ी तैरती हुई सौर परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तर भारत के, ध्यान दीजिएगा, सबसे बड़ी तैरती हुई सौर परियोजना का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो इसका उद्घाटन हुआ है चंडीगढ़ के अंतर्गत, सी हो जाएगा चंडीगढ़ के अंतर्गत। ऑरेंज फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? ऑरेंज फेस्टिवल जो है वो कहाँ मनाया गया? ऑरेंज फेस्टिवल मनाया गया था ऑप्शन बी के अंतर्गत, जो कि नागालैंड में। ऑरेंज फेस्टिवल नागालैंड के अंतर्गत। उनचालीस क्वेश्चंस क्या है कि चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर कितने लोगों को पद्म पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? पद्म पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। तो ध्यान दीजिए पद्म पुरस्कार के अंतर्गत तो तीनों आता है, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण। तो टोटल मिलाकर के कुल 106 पुरस्कार दिए गए थे, जिसमें हम बात कर लेते हैं इक्यानवे जो था वो पद्मश्री था, पद्मश्री था, ठीक है, पद्मश्री जो कि सबसे नीचे वाला होता है, सबसे नीचे वाला। और उसके बाद देखें तो यहाँ पे नौ पुरस्कार पद्मश्री, पद्म भूषण दिया गया था, ठीक है, पद्म भूषण दिया गया था। और लास्ट में जो सबसे जो टॉप लेवल होता है भारत रत्न के बाद कह सकते हैं दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार, तो पद्म विभूषण दिया गया था, ठीक है, पद्म विभूषण। तो ये छः लोगों को टोटल आपका 106 लोगों को दिया गया है 2023 में।
अगला है कि किसने भारत में पहली बार व्यय कर लगाने की सुझाव दिया था? भारत में पहली बार व्यय कर लगाने का सुझाव किसने दिया था? तो ये जो सुझाव दिया गया था वो कॉल्डर के द्वारा दिया गया था, कॉल्डर के द्वारा दिया गया था, ऑप्शन बी। व्यय कर को सुझाव दिया गया था कॉल्डर के द्वारा, ठीक है। देखिए अगला है क्या कि जयंत पाटिल समिति संबंधित है। जयंत पाटिल समिति का संबंध किससे है? गेस करिए आप। जयंत पाटिल समिति का संबंध हो जाता है, यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अल्प वर्षा वाले क्षेत्रों में विकास के लिए, ठीक है। अत्यल्प वर्षा वाले क्षेत्रों में विकास से संबंधित है जयंत पाटिल समिति। राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान पणजी में स्थित है, गोवा की राजधानी पणजी में, ऑप्शन ए। यामिनी कृष्णमूर्ति को 1977 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, यानी किस सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो 1977 में इनको एक पुरस्कार दिया गया था और इस पुरस्कार को हम लोग कहेंगे संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, जिसको संगीत नाटक अकादमी की स्थापना 1953, ये हमेशा पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा। अकाली आंदोलन किससे जुड़ा हुआ है? तो अकाली आंदोलन जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? तो ध्यान रखना कि अकाली आंदोलन का संबंध हो जाता है सिख सुधार आंदोलन से, ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ भी लेते हैं, मैंने नोट डाउन कर दिया कि अकाली आंदोलन भारत में गुरुद्वारों में सुधार लाने के लिए एक अभियान था, इसे गुरुद्वारा सुधार आंदोलन भी कहा जाता है। यह आंदोलन 1920 से 1925 के बीच सक्रिय था। आंदोलन की शुरुआत सिंह सभा की राजनीतिक जो शाखा थी अकाली दल ने की थी। तो ये इंपॉर्टेंट है, 1920 से 25 तक याद रखना। अगला है कि रुक्मणी देवी अरुडेल जो है, इनका संबंध आपको बस बताना है कि किस भारतीय नृत्य कला से संबंधित है। ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ेंगे, बस इनको ये बताइए कि रुक्मणी देवी अरुडेल जो है वो किस कला नृत्य से संबंधित है। तो यहाँ पे हो जाएगा भरतनाट्यम। भरतनाट्यम जो कि कहाँ से संबंध रखता है, भरतनाट्यम का संबंध किस राज्य से? तो तमिलनाडु के साथ, ठीक है, तमिलनाडु के साथ। शास्त्रीय नृत्यों की संख्या कितनी है आप लोग कमेंट करके बताइए। शास्त्रीय नृत्यों की संख्या वर्तमान में कितनी है? कैबिनेट मिशन 1945 के प्रस्ताव पर गठित 2 सितंबर 1946 के आंतरिक मंत्रिमंडल निम्नलिखित में से कौन शामिल थे? आंतरिक मंत्रिमंडल में कौन शामिल थे? तो देखिए गठन हुआ था आंतरिक मंत्रिमंडल का 2 सितंबर 1946 को, और इसमें बालदेव सिंह भी थे, सी एच भाभा भी थे, आसफ अली भी थे और जगजीवन राम, सभी के सभी थे, इसलिए यहाँ पे डी हो जाएगा सही आंसर, डी। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, निम्नलिखित अभ्यारण्य को सही राज्य चुन करके जोड़ी बनाना है। तो देखते हैं कौन किसके साथ सही तरीके से मैच करता है। गौतम बुद्ध जो अभ्यारण्य है वो बिहार के अंतर्गत देखने को मिलेगा, तो फर्स्ट का फर्स्ट, तो ये दोनों तो कट ही गया, ऑप्शन सी या फिर डी हो सकता है। डलमा की बात करें तो डलमा जो है वो आपका हो जाता है झारखंड के साथ, तो यानी दो का दो के साथ दोनों मिल रहा है। चलिए अब इसके बाद है रोहला जो राष्ट्रीय पार्क पड़ता है ये हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत, यानी सी का फोर के साथ, सी का फोर यहाँ पर मिल रहा है, इसलिए सी हमेशा सही आंसर बनेगा। इस और यहाँ पे वसुंधरा जो नेशनल पार्क है वो गुजरात के अंतर्गत है, इसको याद रखें। माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति पर क्या प्रभाव पड़ता है, ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बढ़ता घटता पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था आपको, उसमें करीब आपको 20 से ज़्यादा क्वेश्चंस मैंने दिया था जो कि हर एग्जाम्स में रिपीट होता रहता है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, प्रकाश की गति पर कोई प्रभाव, लेकिन अगर यही बात करें ध्वनि की गति पर तो पड़ता है, क्योंकि अगर प्रका-, ताप बढ़ाएंगे तो ध्वनि की गति बढ़ती है, अगर ताप घटाएंगे तो ध्वनि की गति घटती है, लेकिन प्रकाश के संदर्भ में ऐसा कुछ फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए यहाँ पे सी हो जाएगा, वैसा ही रहती है। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हो जाएंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इस पुस्तक के लेखक doctor Rajendra Prasad, option B, option B हो जाएगा। और आज के इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों ने वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दिया होगा, नहीं किया तो ज़रूर करिए। और साथ ही साथ जो मैंने आपको चीज़ बताया था साइंस वाला चीज़, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि साइंस के लिए आप क्या चाहते हैं, और साथ ही साथ पेड कोर्स में जुड़ना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशंस का लिंक दिया गया, आप जाकर के जुड़ सकते हैं। स्मिथ ने अकबर के किस अभियान को ऐतिहासिक द्रुतगामी अभियान कहा था? द्रुतगामी अभियान कहा था। तो द्रुतगामी मतलब कि बहुत तेज़ी से जो अभियान किया गया था उसको कहा गया था, तो ये आपका गुजरात अभियान है, ऑप्शन सी गुजरात अभियान, ठीक है। अकबर पर मतलब जितने भी मुगल साम्राज्य है, मुगल बादशाह हैं, उन पर मैंने अलग-अलग वीडियो बना रखा है, आप उनको देख लीजिएगा। आपका मतलब पूरा जो चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उस छोटे से वीडियो में आपका कवर हो जाता है पूरा चीज़। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं वीडियो हेल्पफुल रही होगी, अच्छा लगा होगा, पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.